हमारे देश में समाजवाद कहा है हमारे देश में तो अफसर वाद है जाजपाद वाद है कुर्शी वाद है अरे अग्ण वाध तो तब आएगा जब आप अपने वोट की ताकत म rhythm करेंगे यह जो वोट है ना घी आगस का तुकड़ा नहीं है कि डबे में डाला और चल दिये ये वोट तुमारे परिवार तुमारे देश उसकी उनती की परची है ये तो दो धारी तलवार है जो दोने तरफ से काटती है ठीक जगा पड़े तो देश खुशाल और गलत जगा पड़े तो देश का सत्यानाश अरे भाईयों हम तो आपसे एक सवाल पूछते हैं जब आप अपनी बहन या बिटिया की शादी तै करते हैं तो पहले अच्छा लड़का ढूरते हैं अच्छा खांदान देखते हैं उसके गुन और अब गुन देखते हैं तब जाकर कन्या की शादी करते हैं वोट भी तो तुमारी बहन और बिटिया है ना उसको किसी को भी उठा कर दे देते हो अरे भाई ये वोट तो भरो से मंद और इमानदार को देना चाहिए मगर आप लोग क्या करते हैं बेशते हैं आपना वोट वोट का ब्लैक मार्किट करते हैं जिसने जादा पैसे दिया उसे दे दिया वोट तो ऐसे बाठते हो जैसे वोट सडक पर मिलता है कभी किसी दोस को दे दिया कभी अपनी जात वाले को दे दिया और कभी बेश दिया अरे हम तो कहते हैं जो वोट बेशता है वो भी बहिमान है जो वोट खरिदता है वो भी वहिमान है तो फिर किस मूँ से हमें वहिमान कहते हो हां अरे अगर वहिमान लोग सरकार बनाएंगे तो सरकार तो वहिमान बनेगी ही तो फिर चलाते काई को कि डाउन डाउन मुर्दाबाद जिस दिन तुम वोड खरिदने वालों को अपनी चौकट से तक्का मार कर बाहर निकाल दोगे उस दिन ये सब कुछ ठीक हो जाएगा अब देखो हमारे इन उपमक मुंतरियों को इन बैमानों को किसने बेजा ये आपी की लोगों के बेज़ो है न अब ये बैमानी नहीं करेंगे तो क्या करेंगे आज से पांस साल बात जब इनको इलेक्शन लड़ना पड़ेगा तो ये पैसा कहां से लाएंगे अरे यही से तो लाएंगे ना अरे बोलिए बोलिए आप कहते कि हमने रिश्वत ली है बैमानी की है, अरे हम कहते हैं हमने रिश्वत खाई है, कोई कहता है 12 करोर, कोई कहता है 15 करोर, कोई 16, आप जानते हैं हमने कितना कमाया है, हां, 62 करोर, 62 करोर, 62 करोर, 60 और 2, हां, अरे जा सोचिए तो सही, अगर 6 मेने में हमने 62 करोर रुपया कमाया है, तो हमसे पहले इतने लोगों ने इतने सालों में कितने करोड कमाएं होंगे हैं हिसाब लगा सकते आप अरे जब आप हमारा हिसाब नहीं लगा सके तुन लोगों का इसाब कैसे लगा सकते हैं अरे हम तो कहते हैं लोगों से हिसाब मांगो हम तुम्हारे साथ हैं हम भी मिलकर हिसाब मांगेंगे क् क्योंकि अब हमें पता चल चुका है कि ये रुपया ये पैसा कमाने का तरीका कौन से रास्ते से होता है वैमानी का पैसा किस रास्ते से कमा जाता है ये अब हमें पता चल चुका है आप लोग कहते हैं कि हम वैमान हैं हाँ आप क्या कहते हैं आप क्या कहते हैं आप क्या कहते हैं, कोई कहता हैं इमानदारी के परगंबर हैं, मगर हम क्या हैं, हम वैमान हैं, हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं, लेकिन ये नहीं बोलेंगे, सुन लिया आप लोगों ने क्योंकि हम इनका कच्छा चिठा जानते हैं ना इनका बांडा फोट सकते हैं इसलिए तो हम इन बैमानों के मुख्या बन गए पर हमारी बैमानी की कमाई गई कहा है क्या हम निगल गए कि उन इमानदार लोगों की जय जय कार करो उनी को वोट दो उनी की सरकार बनाओ और लोगतंतर के हाथ मजबूत करो पर वो इमानदार लोग भीक का प्याला लेकर वोट मांगने के लिए तुम्हारे दरवज्जे पर नहीं आएंगे अरे तुम्हें जाना पड़ेगा उनके दरवज्जे पर अपना वोट लेकर और उनसे बिनती करनी पड़ेगी कि हमारा वोट सुईकार करो वो देखी आपके सामने बाल मुकुन त्रिपाठी खड़े आदी जवाने अकल्यान है आप लोगों में यही तो खारावी है कोई बड़ी बड़ी बाते करें मीटी मीटी अच्छी अच्छी बाते करें आप धना धन तालिया बजाना शुरू कर देते हैं सुनकर खुश हो जाते हैं ये तालिय बजाना बंद करो ये ताली बजाने का वकत नहीं है अरे आपके इस सीधे पन का तो लोग फाइदा उठाते हैं पहले हमसे पूछो ए राम अफ्तार ए राम अफ्तार वो 62 करोर रुपया कहा है वो 62 करोर हम बैंक में रखा है और ये रही उस बैंक के मलौकरों की जाबियां अगर लोगों को कुर्सी पर बिटाने का हक आप लोगों के पास है तो उनको कुर्सी से घसीट कर नीचे फैकने का हक भी ताकत भी आप लोगों के पास होनी चाहिए